Bloody Daddy movie जो तकरीबन 2 घंटे के आसपास है। जब इस मूवी का ट्रेलर आया था मुझे इतना कुछ खास पसंद नहीं आया था, क्योंकि मुझे उसमें स्टोरी समझ नहीं आ रही थी कि यार इसमें क्या होने वाला है। उस वक्त मुझे नहीं पता था कि ये मूवी जो वो थिएटर में नहीं बल्कि इसको फ्री OTT platform पर रिलीज़ किया जाएगा। जियो सिनेमा पे आप जाकर देखेंगे तो आपको ये फ्री स्ट्रीमिंग मिलेगी। अब ऐसा क्यों किया गया मुझे नहीं पता, इसको फ्री ऑफ कॉस्ट आप देख सकते हो, कमाल की बात है। मूवी में जो भी कलाकार हैं, खासकर Ronit Roy, संजय कपूर, Shahid Kapoor, इनकी जो परफॉर्मेंस रही है वो काफ़ी बढ़िया रही है। मतलब इनकी परफॉर्मेंस के आधार पर ही मैं कह सकता हूँ कि यार मूवी देखने लायक है। बाकी स्टोरी की भी चर्चा करेंगे कि इसमें क्या स्टोरी है, वो कितनी अच्छी है कितनी बुरी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो बात करते हैं कि स्टोरी क्या होने वाली है इसके अंदर। देखो, Shahid Kapoor जो एक पुलिस ऑफिसर है, नारकोटिक्स में है। अब उसका जो बेटा है वो ड्रग डीलर किडनैप कर लेते हैं। क्यों कर लेते हैं उसका रीज़न आपको जब मूवी देखोगे तब पता चलेगा। क्या वो अपने बच्चे को बचा पाएगा, नहीं बचा पाएगा, जब आप मूवी देखोगे तब आप लोगों को पता चलेगा। ये पूरी जो मूवी है वो एक होटल के अंदर ही ख़त्म हो जाती है। मतलब उसी के अंदर मार धाड़ जो भी इंटेंस सीरियस माहौल है उसी होटल के अंदर दिखाया जाता है। बाहर जो निकलते हैं होटल से इतने मूवी ख़त्म भी हो जाती है। जब मैंने मूवी ख़त्म की तो इंटरनेट पे मैंने गूगल पे मैंने Bloody Daddy लिखा, तो वहाँ पर कुछ न्यूज़ में न्यूज़पेपर है वहाँ पर आर्टिकल में दिया हुआ था इस मूवी के बारे में कि इसको जॉन विक से कंपेयर करके। भाई साहब, एक जॉन विक अलग ही चीज़ है, मतलब उसका तो 1% भी नहीं है ये मूवी। कैसे कंपेयर कर दिया यार। उन्होंने लिख रखा है कि Shahid Kapoor का यहाँ पर जो लुक है वो जॉन विक जैसा है। अरे यार कुछ भी, मतलब कुछ भी कंपेयर करने लग रहे हो। मतलब कुछ मूवी के बारे में लोगों को बताना है, उनको लगे कि ये मूवी जाकर वो लोग देखें, इसलिए कुछ भी झूठ फैला रहे हो। इतनी बकवास चीज़ें लगी हैं मुझे। मैंने जब वो आर्टिकल पढ़ा, कहीं पर भी नहीं है, 1% भी नहीं है जॉन विक का इस मूवी में। पर्सनली जो मुझे पसंद आया इस मूवी के अंदर वो इस मूवी के डायलॉग हैं, कुछ सीन हैं वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। इंटेंस सीन है, सीरियस है, जिस तरीके के वहाँ पे डायलॉग लिखे गए हैं उसमें आप जब उनको सुनेंगे तो एक स्माइल आ जाएगी आपके फेस पे, जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। ह्यूमर तो इनमें जो डायलॉग के अंदर यूज़ किया गया है वो बहुत बढ़िया है। खासकर एक जो Ronit Roy जी के द्वारा प्ले किया गया है सिकंदर चौधरी करके जो किरदार है, वो मुझे वो बहुत पसंद आया। जिस तरीके की उसकी बिहेवियर होता है, बात करने का तरीका होता है, लहजा होता है, वो मुझे बहुत पसंद आया। आप देखेंगे डेफिनेटली वो भी आप लोगों को पसंद आएगा। तो जैसे मैंने कहा ना कि कुछ एक डायलॉग हैं, कुछ एक सीन हैं जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। इसके अलावा मूवी के अंदर एक बादशाह का रैप भी आता है, उसे रैप कह लें या सॉन्ग कह लें, जो भी है आपको जो भी कहना वो कह लीजिए। मुझे वो समझ में नहीं आया वो है क्या, मैं उसको डेफिनेटली उसको मैं स्किप कर देता अगर स्किप का ऑप्शन मेरे पास था। लेकिन इसमें क्या कर रखा था, जब बादशाह रैप कर रहा है तो उसके साथ साथ जो है Shahid Kapoor की फाइटिंग सीक्वेंस भी चल रही है, वहाँ पे साथ साथ स्टोरी भी आगे बढ़ रही है। तो एक साइड में बादशाह दिखाया जाता है, फिर एक तरफ जो है वो वहाँ पे Shahid Kapoor दिखाया जाता है, मतलब दोनों को एक कंबाइन करके दिखाया जा रहा था। तब मैं बादशाह का रैप अगर स्किप करता तो साथ ही साथ वो स्टोरी में आगे क्या बढ़ रहा है, वो जो फाइटिंग सीक्वेंस हो रहे हैं वो आगे निकल जाएंगे, इसलिए मैं कर नहीं पा रहा था। तो मैं क्या कह रहा हूँ कि यार देखो वो रैप जो भी है वो सॉन्ग है यार, इतना ख़राब है वो। बस टोनी कक्कर की आदत लग गई है या वायरस लग गया टोनी कक्कर का कि एक शब्द को बार बार रिपीट करना, और यार सच में मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। इतना ख़राब तरीके से वो सॉन्ग, वो रैप जो भी है यार, मुझे वो बिल्कुल पसंद नहीं आया। और मूवी की कहानी में देखो इतना कुछ खास दम है नहीं। इसके अलावा जो भी इसमें एक्शन सीन है या एक्शन सीक्वेंसेस है वो भी कोई इतने बढ़िया नहीं है जितनी इसके अंदर सीरियस इंटेंस माहौल दिखा रखा है उस लेवल को मैच कर सकें, या बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही यूनिक हमने देख लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन जैसा आप ट्रेलर देखेंगे ना तो उसमें लगेगा यार Shahid Kapoor को यहाँ पर बहुत बढ़िया एक्शन करते दिखाया जाएगा। वो एक उम्मीद तो मेरे को थी कि भाई जब मैंने ट्रेलर देखा था, उम्मीद भी खत्म हो जाती है जब इस मूवी को मैं देखता हूँ। तो जैसा कि मैंने कहा इसके अंदर संजय कपूर, Ronit Roy और Shahid Kapoor, इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहेगी, इनके डायलॉग काफ़ी बढ़िया रहेंगे, कुछ सीन काफ़ी अच्छे रहेंगे, मतलब फ़नी है, कॉमेडी है उनके अंदर, कुछ एक की जगह थोड़ा बहुत आपको ह्यूमर नज़र आएगा। इस मूवी में जो है वो एक तरीके से इमोशनल करने की बातें भी की गई, लेकिन वो इमोशनल थी या नहीं थी मैं उसमें कंफ्यूज हूँ। लास्ट का थोड़ा जो एक ट्विस्ट दिखाया गया था वो मुझे वो पसंद आया था। ओवरऑल तो मैं ये कह सकता हूँ कि मूवी वन टाइम आप कंसिडर कर सकते हैं। देखो मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूँगा 4 out of 5, 4 out of 10। अगर आप लोगों ने इस मूवी को देखा है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। और हाँ, ये बच्चों के लिए नहीं है, कहीं बच्चे जाकर देखें, गाली गलोच हैं तो ये बच्चे जो हैं इससे दूर है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।